हाई दूस्तों हर्किंगे नमामी केंगे आप सबका हार्दिक स्वागत है रमिश कुमार वी ब्लोक्स में अभी आप दो पहर के बारा बच के 30 मेंट का द्रिश्या देख रही हैं आज हम आपको मार्किट का द्रिश्या और साथ में हरकी पैडी क्या द्रिश्या तो दिखाए करेंगे और साथ में अन्य घटों का द्रिश्या दिखाएंगे आप विकेंट में यानी कोई होली के दिन आने का प्लान कर रहे हैं तो आप यह वीडियो जब देखिये गाव शेयर कीज़ेगा जो होली के दिन हरिद्वर मा गंगम में डुपकी लगाना चाह रहे हैं आशि हर्की पैड़ी जहां पे भीड काफी जादा है ऐसे तो भीड सुबह नौ से बारा एक बज़ तक होता है और यह लास्ट भीड का दिरिश से देख रहे हैं और लास्ट हमें गंगा जी की आर्थे के दौन आपको भीड और भी काफी जादा देखने को मिलने वाला है अभी हम आपको सबसे पहले द्रिस्ट दिखाएंगे मार्केट का उसके बाद हम आपको गंगा घाटओ को द्रिश्ट दिखाएंगे यह काविड साथ सादालू कहना था कि होली के दौरान हरी दौरां में हरकी पैड़ी कि आसपर मार्केट खूले रहेंगे रहेंगी हम वहां पर आ और यहां पे आपको जूता इस्टन मिल जाएगा जो की निसुल का है देख रहे हैं यह जो द्रिश्य है यह है सबसे प्रमुक मारकेट मोती बजार जाने का मारगा देख रहे हैं काफी आदब भीड है और यह तो आप जानते ही है अपरोड जाने का मारगा है और होटल रमसा सब्सक्राइब करेंगे और नीचे आपको सजे वे दुकान जहां पे आप स्वापिंग कर सकते हैं होटल रमसाला की बोकिंग आगा अगर आप पहली करना चाह रहे हैं तो आप हमारे चैनल में काविशारी होटल रमसाला की नंबर आपको मिल जाएंगी तो आप बोकिंग क मिलेगा कारपारिंग के लिए हरकी पैड़ी सुद्धूर यानि रेलवेशन के आसपास या फिर आपको भिम गोड़ा में रूम लेना होगा मारकेट का जो द्रीश से है सुबह से ही सजनाय स्टार्ट हो जाता है इस मारकेट की बात कर रहों में आप परोड का और मोती बज अगर आप भरफेट खाएंगे 100 रुपया भरफेट आप खाना खा सकते हैं अगर आप लोकर के सुदा चारे गंगा घाट के पास ये लोकर है और ये गंगा घाट की प्रमुग दुआरे तो आप यहां पर अपनी समार रखके हरी दौर भ्रहमन कर सकते हैं और बार बैग आ देना होगा ऐसे तो गंगा घाट के अंदर नए घाट में भी एक और आप रेलेविश्टन का जानते ही हैं वहां पर भी होता ही है और रेलेविश्टन का अपना प्रशनल होता है तो यह सारा चीज आपको पताई ये चलते हैं आप घाट की और घाट का दुर से दिखाएं होली के दोरान तो पिछले बार होली में काफी जitary भीर था सदालो के संख्या काफी जादा था लेकिन इस बार होली में और भी जादा भीर देखने को मिलने वाला है क्यूंकि होली कपड़ा है आपको पता ही है रविवार और सनीवार मंडे तुझ डे यह चार दिन छुटिया का भी सीजन चल रहा है संडे और सनी वारा आज जैसे की संडे को भी चुटी है और मंडे तुजडे भीड काफी जादा होने वाला है हरिद्वार में और मौसम की बाद आप कहें तो मौसम काफी तेज धूप आज लग रहा है साम के सबस्दाइब, इतने सर्धी नहीं होती है, बस सर्धी होती है हल्की हल्कीता मुझत सबस्आ है, अएच भड़ा को सबसाते हैं to अप ला सकते हैं सुबसबस के लिए, किसी पार के अधिकत नहीं होगी हरी दौरियात्रे के दौरान यह हम पहुंच चुके हैं जहां पर गंगजी कि आरति गंठों इन्टे रहां इंतरे हैं यह इनलोा यह जैए तकि अám दो आगे तो आपको सबसे अच्छा गंगजी के दर्सन होंगे तुरे प्लानिंग करना चाहा रहे हैं तो हमने वीडियो बना रखा है संपुन रिसी के जनकरी का तो आप त्रिवेनी घाट से राम जुला तक की पूरी सफर कर सकते हैं ऐसे लश्मन जुला भी जाएंगे तो वहां पर जाने का कोई अभी आपको द्रिस्ते देखने को नहीं मिलेग क्योंकि लश्मन जुला भी बंद है और हर्मान से तूब में काम चल रहा है तो अभी वो खुला नहीं है इस तरह का द्रिस्ता है रिसे केस का और भीर का भी वहां पर द्रिस्ते दिखने को मिलता है वैसे हमने वीडियो बना रखा है वह आप जाकर जहूँ देखिए अगर रिसे केस्ट का प्लानिंग करना चाहा रहे हैं एक दिन रिसे केस्ट हरे दौ दू दौ दौ दीन कमयद करेंगा तो आपको दौनों ही जगाव को अच्छे से आप गों सकते हैं अभी हम इạn करा रहे हैं कि दुसरे घाड प्रमुग घाड जहां पर चेंजिंग रूम की सुड़ा सबसे ज्यादा है जहां पर लोगों की एक कर्मेंट आता है कि चेंजिंग रूम कहां पर है तो हम अभी आपको दिखाएंगे और भ्रमबु कुन के भी दरसंद कराएंगे लेकिन धूर स हो चुकि है इस नंकावसाय लो चोंड कर रहे हैं इसा किожалe कि लिए द्देब्ग जाथ जाता है क्योंकि जड़ यकी ज्यादा तो कहें पर कम मे आप रहन के सा उफ़ियर क्रावट कर रहे सबसे जदाप को तो मिलेंगे यह मैलवी घाट मालवि घाट में फीड संप चेंज गुरूम काफिया देखने को मिलता है वीड के एक सबसे प्रमुक वज़े वही है और घाट सबसे बड़ा है देख रहे हैं सामने जो घाट दिखाएदे रहा है महिला घाट सामने हरकी पैड़ी है ऐसे सारे घाट हरकी पैड़ी ही कहलाता है जो चमकते हुए इस्टील की दिखा दे रहे हैं वो सारे अभि हम ब्रीज में जाके दिखाएंगे दृस्या वहां से पूरी हर्की पैड़े का दृस्या आपको देखने को मिलेगा देख रहें यह चेंज गुरूम है कुछ लोग इस तरह के भी श्टान करते हैं देख रहे हैं बेरियर पे खड़े हो गए हैं जबकि वो सेप्टी के लिए बनाया गया है और कुछ लोग चैन पकड़ के जूलते हैं तो चोड लग जाता है तो फिर उनको सबक मिलता है कि नहीं करना चाहिए था क्योंकि ऐसे यह कि ब्लानिंग कर रहे हैं तो मौसम को हमने आपको बता दिया है भीड़ी काफी जादा होने नहीं है तो यहां फे मिलते हैं कि नए वीडियो में हरे नामी गंगे